Hello guys, welcome back to my channel. मैं पूर्णिमा और आपको पता है कि मैं एक ट्रैवलर हूँ और ट्रैवलिंग वीडियो शूट करती हूँ। तो आज की वीडियो होने वाली है राम जन्मभूमि पथ से लेकर गर्भगृह की पूरी सजावट तक। तो बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। श्री राम प्रवेश मार्ग पे मैं पहुंच गई हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये एंट्रेंस मार्ग है और ये आप स्तंभ देख सकते हैं कितना भव्य लग रहा है, लाइट कितनी खूबसूरत लग रही है। सेकंड में लाइट का काम शायद चल रहा होगा जिसकी वजह से अभी लाइट चल नहीं रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिरला मंदिर है, पिंक कलर का आपको दिख रहा होगा। ये धर्मशाला भी है, अगर आप आते हैं तो यहाँ आप ठहर सकते हैं। तो ये जो है ये एंट्रेंस है प्रवेश मार्ग के लिए। साइड में आप अपने राइट हैंड साइड में देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑटो भी है लगा हुआ है, चार ऑटो यहाँ पे दी गई है जो निःशुल्क सेवा है, आपको जो राम जन्मभूमि है वहाँ तक आपको पहुँचाएगी। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ जिस चीज़ के लिए वीडियो है और वो है डेकोरेशन यानी सजावट। तो प्रवेश मार्ग की सजावट कैसे हो रही है, कितना खूबसूरत लग रहा है सजावट और क्या-क्या सजावट में लग रही है, तो ये सब चीज़ें हम एक्सप्लोर करेंगे इस वीडियो में और देखेंगे कि क्या-क्या कौन-कौन से फूल इसमें लग रहे हैं। तो रामपथ मार्ग में आ ही जैसे ही आप एंट्री करेंगे यहाँ पे सेल्फी के लिए भी दिया गया है, जो सेल्फी अगर आपको खींचनी है तो यहाँ पे सेल्फी पॉइंट दे दिया गया है, यहाँ पे आके आप अपना सेल्फी ले सकते हैं। सुरक्षा के लिए भी बहुत अच्छी इंतज़ाम किए हैं। चारों तरफ आप देखेंगे तो कैमराज लगे हुए हैं। तैयारी आप देख सकते हो कि धूम से स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं गेंदा के माला लगाए जा रहे हैं, वो चाहे येलो हो या ऑरेंज कलर हो, आप देख सकते हैं दोनों कलर का है। बुके जो है वो रखा जा रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं बुके है। देखते हैं कि किन किन तरह के फूल बुके में डाले गए हैं, लगाए गए हैं। तो चलिए ये भी चेक करते हैं क्योंकि मैं देखी हूँ कि यहाँ से ही बुके ले जा रहे हैं। तो चलिए पूछते हैं कि बुके में कौन-कौन सा फूल लगा गया है और ये कितने दिन रह सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा बुकेज है जिसमें रोज़ भी है, लिली भी है, लोटस तो नज़र नहीं आ रहा है, चेरी है, सनफ्लावर है, तो बहुत सारा फूल है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जब मैंने पूछा इनसे कि ये कितने दिन रहेंगे तो इन्होंने कहा कि ये फिर भी एक हफ्ते रह जाते हैं, एक दो हफ्ते, क्योंकि इसके पीछे जो है वो वाटर यानी पानी दिया गया है जो इसे ज़िंदा रखता है। तो देख सकते हैं कितना सारा बुके है और कितना खूबसूरत लग रहा है, वो भी ओरिजिनल है, कोई भी ऐसा नहीं प्लास्टिक का हो, ये सारे ओरिजिनल है जो पूरे देश विदेश से आए हुए हैं। तो चलिए आगे और देखते हैं कि और कौन-कौन सा फूल आया। आगे मुझे दिख रहा है एक ट्रक में जो गेंदे के फूल हैं येलो कलर के, तो चलो ये भी देखते हैं कि ये गेंदे के फूल है या क्या है और इसे भी एक्सप्लोर करते हैं।
तो देख सकते हैं कि हज़ारों टन गेंदे आ रहे हैं। वहाँ भी आप देख सकते हैं कितने सारे फूल लग रहे थे और अभी भी गेंदे के जो माले हैं सजने के लिए वो आ रहे हैं। ये देख सकते हैं कि मैंने आपको बोला था कि बुकेज कैसे सज रहे हैं, तो वो मैंने आपको दिखाया कि बुके ऐसे सज रहे हैं। गेंदा का माला देख सकते हो ऐसा सज रहा है, तो यानी आप समझ सकते हो कि 22 जनवरी को जब दुल्हन जैसे सजी होगी, यानी पूरा अयोध्या, पूरा जन्मभूमि, राम जन्मभूमि, तो सोच सकते हो कि कितना प्यारा लगेगा, कितना भव्य लगेगा। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ वो उस दिन के लिए। तो चलिए और कुछ देखते हैं, क्योंकि राम जन्मभूमि पथ पर देखने के लिए बहुत कुछ है, बहुत बहुत कुछ है। और यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए भी बहुत कुछ है, क्योंकि रात के सात बज रहे हैं और लोग को देख के लग ही नहीं रहा है कि रात हो चुकी। यहाँ पे देख सकते हैं कि रोडवे में यहाँ पे ऐड भी चल रहा है, यानी अगरबत्ती का ऐड भी दे दिया जा रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। लोग चाय भी पी रहे हैं और इस पल का इंतज़ार में भी हैं कि कब 22 जनवरी आए और कब मैं अयोध्या और राम जन्मभूमि को दुल्हन जैसा सजते हुए देखूं और हमारे श्री राम जी यहाँ पे विराजमान हो, उनकी प्राण प्रतिष्ठा हो जल्द से जल्द। वो दिन देखने के लिए बहुत ही एक्साइटेड है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ मैं आपको दिखाती हूँ, एक्सप्लोर करती हूँ। ये बैरियर है, यहाँ पे भी बैरियर लगेंगे, यानी तीन बैरियर लगने वाली है, जिसमें से एक बैरियर ये भी है। तो आप देख सकते हैं कि मैं अमाया राम मंदिर पहुँच चुकी हूँ। वहाँ पे जाके देखते हैं कि वहाँ पे कितनी सजावट हो चुकी है या सजावट और भी बाकी है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ी सजावट अभी भी बाकी है, यानी रात भर में सजावट हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं गेंदा और जो भी दो कलर के थे, मैं जहाँ तक आपको दिखाई थी येलो और ऑरेंज, तो दो कलर के अभी लगे हुए हैं। और चलिए आगे चलते हैं और मैं आपको अमाया राम मंदिर और नियर से दिखा। तो जैसे ही अमाया राम मंदिर आएंगे उसके बाद दर्शन मार्ग स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पे अगर आप आगे जाते हैं तो यहाँ से आपको फ़ोन, बैग्स या कुछ भी अलाउड नहीं, ये आपको लॉकर में जाके रखना पड़ेगा। तो आप लॉकर में रखें, उसके बाद ही आगे जाएं, क्योंकि कुछ भी आप दर्शन से पहले नहीं ले जा सकते, तो आपको सारा चीज़ लॉकर में रखना होगा। ये देख सकते हैं अमाया राम मंदिर है, जो उसके ऊपर में जो सोने की यानी सोने की जो कलश रखी है, ये कितना चमक रहा है लाइटिंग के वजह से, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये लास्ट बैरिकेड है, जिसके आगे आप कुछ भी नहीं ले जा सकते। दर्शन के लिए देख सकते हैं कि दर्शन के लिए लोग जा रहे हैं और उसके बाद आ रहे हैं। तो दर्शन आप सात बजे तक ही कर सकते हैं, सात बजे के बाद पट बंद हो जाता है और आप दर्शन नहीं कर पाएंगे। तो अगर आते हैं तो सात बजे से पहले दर्शन कर लें। ये रहा अपडेट यहाँ का। और मैं आपको दिखाती हूँ, चलिए अंदर चलते हैं और गर्भगृह की जानकारी देते हैं। तो ये देख सकते हैं, इसके लिए मैं बहुत ही एक्साइटेड थी कि अंदर दर्शन यानी कि अंदर का दर्शन कैसे करूँ।
देख सकते हैं कि बाहर से भवन कितना खूबसूरत लग रहा है। गर्भगृह के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि सजावट कैसी हो रही है। तो देख सकते हैं कि कितना सारा फूल है और तैयारी स्टार्ट हो चुकी है भवन की। और आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है फूल। तो चलिए देखते हैं कि फूल को सजाया कैसे जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि पिलर्स में पिलर्स में जितने भी कलर्स के फूल है, जितना भी फूल है, उनको ऐसे डेकोरेट किया जा रहा है। आप देख सकते हैं पिलर्स में, पिलर्स के साइड में यहाँ पे देख सकते हैं ऑर्किड है, सनफ्लावर है, लिली है, तो डेजी है, सारे फूल को लगाया जा रहा है। और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। I wish कि मैं 22 तारीख को रह पाती और मुझे भी इनविटेशन मिल पाता, बट कोई बात नहीं, आ, हम 23 को जाएंगे और रामलला का दर्शन करेंगे। तो आप देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा है ये आ, पूरा सजावट। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सिक्योरिटी की भी जहाँ तक देखेंगे तो चारों तरफ कैमराज हैं, तो जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी सिक्योरिटी भी हमारे जो भवन में है वो बहुत अच्छी है। तो और देख सकते हैं, ये देखिए साइड साइड से चारों तरफ से फूलों को सजा दिया जा रहा है, डेकोरेट कर दिया जा रहा है। आप ये बताएंगे कि आपको कैसा लग रहा है ये देखकर और आपको सजावट कैसे लगी पूरे राम भवन में, यानी कि रामलला के भवन में, क्योंकि 22 तारीख को आ जाएंगे उन वो अपने घर, क्यों बहुत इंतज़ार हो चुका, 500 साल ख़त्म होने को आए हैं और अब रामलला एक टेंट में रहा करते थे और अब उनका इंतज़ार ख़त्म होता है और 22 जनवरी को वो अपने घर आते हैं और उनका प्राण प्रतिष्ठा होता है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है हम सनातनी के लिए। तो आप ज़रूर मुझे बताइए इस वीडियो के माध्यम से कमेंट में कि आपको कैसा लग रहा है ये सारी सजावट देख के, आपके मन में क्या फ़ील हो रही है वो ज़रूर मुझे कमेंट में लिखकर भेजें। कौन से स्टेट से आप बात कर रहे हैं प्लीज़ मेरे कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा और ज़रूर आप जय श्री राम लिखिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ढेर सारा प्यार दीजिएगा। जय श्री राम, जय माता दी, हर हर महादेव। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें।